तो आज मैं एक कोकिंग वीडियो लेकर आई हूँ और आज मैं बनाओंगे हमारे बंगाली का स्पेशल मेन्यू जो है भुना खिचरी एंड मिक्स वेच हम लोग बंगाली में बोलते हैं लाबरा और भुना खिचुरी तो यहाँ पर मैंने जो मीनवाइल सब्जी काट लिया ह मैं में सारी सब्जी चट लहारी हूँ आप लोग देख सकते हैं मैंने प सारी सब्जी्यी का सब्चा डाला रही है आप चाहे तो आपके मन पसंद का और वी सब्जी एड़ कर सकते हैं जबाटे जाप में आपके हैं बाटे जुझाटेच विह और तो चुमज जासा गीऊ के उंप डोगा है तो जाला डाला है जाला गी यापर दो चमल जैसा जी होगा उसके बाद मैंने पर तो दोगें लिए प्रिशान अजया किसा था चुल और बॉर्साफ यहां पर मैंने चावल काम आती है उसी चावल को लिया है उसके बाद मैंने यहां पर नमक खल्दी फिर हो गया पर जीरा पाउडर यह सब डाल के थोड़ा सा तीन-चार मिन तक फ्राई करके अच्छे से पस्पानी मेजरमेंट करके पानी डाल दिया है और ग्रीन चिली डाल और इसको में ढखके और यह जो है लीड में होल है उसको में किसी चीज से कवर कर दूँगी और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दोंगी और उसके बाद यह जब आधा पक जाएगा उसके बाद असका ठकन हटाके फोड़ा से मिक्स करके आप फोड़ा से स्वीं मिला दीजि जब तक चाबल बॉइल ना हो जाए अच्छे तरीक से उसके बद बस इसको बंद कर दीजिए उसके बद मैंने यहां पर जो बैंगन काट था था फ्राइ करने के लिए इसमें नमक खल दी और थोड़ा सा चीनी डाल के मिक्स करके डख दिया था और यह कराई पर मैं अभी ते कराई में निकाल के रख दिया और उसी तेर में निकाल के रख दिया और उसी कराई में मैं यहां पर मस्टर ओल डाल रही हूँ और वह जो मिक्स वेज हम लोगों ने काटा था उसको बनाने के लिए तो यहां पर तेल से गरम होने देंगे उसके बाद यहां पर मैं देरही हूँ वह सूखी miर्च पांचपोरन और तेज़ पत्त और अद्रक यहीम करके टोरे निकाल ममिक्स करके प कैड़ने करके ऐसको नमक आधी डाल के मिक्स करके हम लोग उसको ढग देंगे बॉइल होने के लिए और बैंगलूर का सब्जी ऐसा है पानी विल्कुल नहीं छोड़ता है तो हमें उपर से एक्स्ट्रा पानी डालना पड़ता है और यहाँ पर मेरा खिचरी बन किया है उतने ही देर में और उसके बाद यह सब्जी जो है बॉइल नहीं हो आए अभी तक तो मैं इसको थोड़ा सा हिला देती हूँ ताकि नीचे से लग ना जाए उसके बाद मैं थोड़ी दिर बाद आके फिर से चेक की तो यह हो गया था उसके बाद मैं यहाँ पर डाला है चीरा पाउडर उसको थोड़ी दर छोड़ दीजिए बस हो जाएगा और बाद में यहाँ पर मैं कर रही हूँ प्लेटिंग बेंगॉली खाना स्पेशल खाना अगर आप लोग को अच्छा लागे तो प्लीज जरूर ड्राइ कीजिए और मुझे जरूर बताईए कैसा लगाए थैंक यू एसकी लादा थे जो मुना दे जल बुरूर थे जाएगा